यह जो दुनिया है ना बहुत अजीबो गरीब है क्योंकि यह ऐसे ऐसे चीजे देखने को मिलती है जो हमें बहुती चौका देती है कुछ ऐसे अजीबो गरीब कानून भी होते हैं जिनने जानकर आप भी हरान रह जाएंगे आपको क्या मालूम है दुनिया के कैसा देश है जिसमें मोटा पे को लेकर भी कानून बना है लौ है जिहां और वो देश है जपान जो कानून किसी को मोटा होने की इजाज़त नहीं देता और प्रिया ये कानून सबसे पहले चीन में लगना चाहिए जहां सिर्फ 20 दिन में 25 करोन लोग कोविट के शिकार होए हैं ये आंकडे चीनी सरकार के डेटा से लीक होए हैं और मोटाबा घटेगा तो कोरोना के कॉम्प्लिकेशन पी काफी हद तक कम हो सकते हैं क्यूंकि कोरोना काल में वाइरस की चपेट में आने वाले मरीजों में उबेस याने की जो मोटे लोग होते हैं उन्हें सबसे आदा ICU और ऑक्सिजन सपोर्ट में रखना परने की पढ़ने लगती है और एक स्टडी का मैं जिक्र कर लेती हूँ जिससे ये पता चला है कि ओवोवेट लोगों को कोविड होने पर जान जाने का खत्रा डबल हो जाता है इतना ही नहीं मोटापे से दिल की बीमारी हाइपोटेंशन टाइप टू डाइपोटीज जैसी तबाम बीमारियां होने का खत्रा और जोखिम बढ़ जाता है और जो को मॉबिड्स हैं वैसे ही कोरोना के लिए सौफ टागेट है अमिद फिर तो दुनिया के उन्हें सौ करोड से भी जादा लोग जो के ओवरवेट हैं उन्हें तुरंट अलर्ट मोट पर आना चाहिए और उन लोगों को भी जिनका बीमाई यानिकी बॉर्डी मास इंडेक्स बॉर्डर लाइन पर हैं खासतोर पर आमारे देश में जो लोग हैं क्योंकि यहां सर्दी के इस मौसम में चाय पकोड़े और उसके साथ जो स्वाध हम चटकारे लेकर पकोड़े खाते हैं लेकिन ठंड में तो मोटा आपको भी आ गया बिलकुल आ गया और ठंड में जो मेटाबॉलिजम होता है उस बहुत स्लो हो जाता है जिसके वज़े से ह हम जो खाना खाते हैं जिसमें ज्यादा तेल या फैट होता है वो हमारा जो BMI लेवल है बिलकुल विगार देता है वैसे देखिया हमित कोरोना से साथधान तो मोटे क्या पतले क्या हर किसी को रहना है क्योंकि मोटापा को दावत देता है यह सच है लेकिन कोरोना का सबसे बढ़ते वजन के रूप में कई बार सामने आता है, इसलिए हर किसी को सतर्क रहना चाहिए। ऐसे में कोरोना हो या ना हो, बढ़ते वजन पर ब्रेक लगाना बहुत जरूरी है। तो चलिए बिना वक्त गवाए, बिना देर के स्वामी रामदेव के पास चलते हैं। और बिना सर्जरी वेट लॉस करने के उपाई योग गुरू से जानते हैं। स्वामी जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका प्रणाम। प्रणाम स्वामी जी। बहुत-बहुत प्रणाम जी, अमित भाई और प्रिया पुणा भी अब हमारी नई योगिनिया तयार हो गई है। और मेरे साथ यहां सब भाई भेन वो हैं जिन्नोंने गोटा पे में नए किरतिमान घड़े हैं। यह मेरे दाहिनी तरफ जो गोल मटोल सी दिख रही है तो काफी पतली हो गई है पहले कितना था मेरा 85 के टिफाई और अब कितना है शिष्टी फोर शिष्टी फोर से मैं आ गई हूँ और कााजमगड़ से में आजमगड को योगड़ बना देना और तंनतर हैं हमने भी मोटापा काम कर दिया थीम दिन में थीन किलोंगें औरे बेन जी थोड़ी से मोटी लग रही थी मैंने भी पांच दिनों में पांच किलो वजन कम कर लिया है समार्ट लग रही है सभीता शर्मा उमर कि छतीस साल अब देखो इननोंने सब्रेक किया है यह तो हैदराबास यह बिटिया क्या नाम है पीसी ओडिया और मेरा वेट बेल लेवन के पीसी ओडिवी ठीक रिया बड़ी बड़ी चीजे कर ली ठीक इनने तो सारी की सारी और इदर एंपोटे-बटे इधर भी आए कुछ ए एक तो अ फूरा मोटूरा में एक तना बजन इन पेडने एक रूप्र जोर्पि तिरे लेकर शर्मने कर्म इस बड़ा लिया क्या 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 सब खाय यह कह से और रजिस्ता अंजमेर और दालबाटि चयूर्मा से लेकर मुरगा मुरबार तो नहीं रगड़ा नार साकाहरी खाया अच कितना कम पांच किलो कम किए चे दिन फाइज दिन में अरज क्यों टेटिक सुशृ एल दूम लागा जनी टीकर लिया चलो सब अिकॉड खड़े खड़े दोड़ाओ करो इससे विजन कम होगा और मैं अपनी चादर खेग देता हूँ तो सब दोड़ लगाओ ऐसे ऐसे हाँ पूरे दोड़ ऐसे दोड़ना चाहिए यह नीचे भी आज तो मैंने सबसे बोला अपने अपनी थेरापी करा लो लेकिन इंडिया टीवी का ऐसा चार महें सब को लोगों को इंडिया टीवी का एडिक्शन हो रखा है और ये इंडिया टीवी एक टीवी होने के साथ साथ एक होस्पिटल का भी काम कर रहा है एक अपग्रेड करने का काम कर रहा है इंडिया TV अपने आपमे एक टीवी चैरल भी है वहाह समाचारी बैल क मिलते हैं उपचार भी मिलता है सेंकुडों हजारों होस्पिटलों के बराबर काम कर रहा के लिए इंडिया TV हाँ आप लोग अपना मुल्यांकन पुरा करने ही पा रहे हो मेरे भाई हमें जी जोस्तना जी देखो करोड़ों लोगों का कि करोड़ों बीमारिया मोटापा बीपी शूगर थारेड असमा अर्थराइटी से सब ठीकर एक तो ये और एक दूसरा ये ऐसे ऐसे ये दोई कर ले योग योगी के अभियास हैसे और फिर जिन में फ्लेक्सिबिलिटी है वह मेरे साथ पूरा शुन ने मश्कार करई है वह से वाकित अच्छ ऑंशंतिर्यक ताड़ाशन करो ताड़ासन तर्यक ताड़ासन त्रिकोनाशन तर्यक धाडशन कोंशन धीर ये पूरा पैकेज है अभी पांच मिनटी पूरा पैके चलेगा पुरे जोर सोर से फिर इसको कंटीनू थोड़ा सा लंबा करना जो कर सके वो कर ले ना ऐसे ये ऐसे ऐसे और फिर देखो मोटा पा का पूरा पैकेज साइड का बगल का बजन कम हो जाएगा नो बैरियेटिक सर्जरी अलग लग तरह से लोग ना करते रहो करते रहो सब करो तुम भी करो नीचे वालो उपर वालो कोई बैरियेटिक सर्जरी की जुरूत नहीं कोई लाइपो सेक्षन की जुरूत नहीं और बहुत ज़्यादा भूखों मरने की भी जुरूत नहीं बोईल्ड वेजिटेबल सब तरह की साख सबजियां खाओ फ्रूट्स खाओ फ्रूट्स में सबसे ज़्यादा बाटरमेलन खाओ थोड़ा अंकुरित भी खाओ थोड़ी थोड़ी ड्राइफूर्स भी खाओ दो दो तीन तीन ज़्यादा नहीं कभी एक एक किलो रगड डालो और फिर ये त्रिकोणासन ऐसे ऐसे ये ऐसे लमे लमे श्रासों के साथ पचीस पचास सो सो बार करा देते है फिर वजन घटाने के लिए लमे लमे श्रास अब ऐसे तो निम्मू पानी पार मेथी पानी पार उपवास भी कराते हैं मेदो हरवटी ये तो बाइं तरफ रखे ने मेदो हरवटी गोधन अर्क वेट गो ये भी देते हैं गरम पानी पिलाते हैं अनाज, नमाक, मीठा ये सब बंद कर देते हैं आज लड़ू की बात नहीं होगी ने तो बहुत से तो सुबह उठते हैं लड़ू लड़ू नास्ते में रगड़ देते कुछ सा तो लमे लमे श्रास आज हम जो है स्लीम च्वाइस एक वेट गेन है एक स्लीम च्वाइस है वेट घटाने वाला लमे लमे श्रास किसी को खाना नहीं खाना तो स्लीम च्वाइस ही दो दो चमज खानो वजन घटा लो ऐसे आगे पीछे का वजन घटेगा तो हर एंगल से वजन घटाना है, हाथों में, पैरों में, पेट में, पूरी बोडी में वजन बढ़ जाता है न, अब पूरी बोडी का वजन बढ़ावा है, तो देखो ऐसे, ये पेट का ऐसे कचमर सा निकाल देता, देखो ऐसे, पेट का ऐसे पूरा निचोड देते है स्वामी जी आप जिस तरह से अजमेर से जो भाई साव आए हैं उनका वजन कम कर रहे हैं उसी तरह से हमारे देश में जो यंग जनरेशन है वो काफी जादा वेट गेन कर रहा है क्योंकि फास्पूट बहुत जादा खाते हैं वैसे भी ठंड भी धिरेदे जो बढ़ती जा र हैं मोॉट आप वालों को मोटीवेट करना बहुत जरूरी है अब देखो ये मेरी से आधी उमरका इसके बाफ क्यों मरका हूं है तरे बाफ क्यों मरका रेए सुन क्या नाम है अर्विंद तुम रोज मैंजे देखा कर बरना मजे सामेराम devotee सес Thai हौना है तेरे मैंест एक राम हो दो मेहने के अंदर आप 40-50 किलो कम कर सकते हो और विंद कितना 40-50 किलो बस डाल रोटी चूर्मा पर सोटा बत गुमाना ठीक है बीटा ने गुमाएगा न पहले बहुत खा लिया था ऐसे लंबे-लंबे-श्वास लंबे-लंबे-श्वासों के साथ ऐसे करना ये दूसरा और अचर आगे पीछे जुकना ये ऐसे अब तेरे तो लोड़कने की संभावना होगी करेंगा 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 है जवान सा लड़का पकड़ा है इसरे कोई दिक्कत नहीं कोई बुढ़ा ठेरा पकड़ लेता तो नोट नट बोल्ट धिले हो जाते है चेती सिल जाता ऐसे और जीक्त नटा लेत असे ये सोबार करना अरविंद्ध ए बहिंडो तुमी लेटु आसे टुकर टुकर देख रही हो इंडीलेट़ सारी ये ऐसे है असे सब भाई हो बहन हो बच्चे हो मुड हो सब पतले होंगे कोई मोटा नहीं रहेगा और जितना मोटा उतना खोटा बोटी को खोटी नहीं कहा चूंकि नहीं तो रोटी नहीं मिलेगी लंबे लंबे श्वास तो ऐसे लंबे लंबे श्वासं के साथ करो भेनो बहुत अच्छा कर रही हो ऐसे ऐसे फिर ये इससे पेटना एकदम फ्लैट हो जाता है बहुत सोना लगता है स्वस्थ सुन्दर सु चालीस पचास के लिए दो मेहने अनाज बंद रोटी बंद तो शाक सबजिया आज तेरे को पूरा डाइट बता दे रहे हैं जितने भी धरती पर शाक सबजी होती है सब खाओ कोई दिक्कत नहीं है प्रोटीन के लिए मसरूम खाओ थोड़ा सोया भी ले सकते हो सोया बढ़ी ले लेना वो भी नुटिला के ले ले लेना तो और हमारी कंपनी का भी भाव थोड़ा अच्छा हो जाएगा सब लेते हैं ने सबसे स्वादिश्ट है लेकि सवामी जी दिल से अर्वीन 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 अब दिल से अगर लगेंगे तो वो मुटापा घटाए देंगे लेकि सवामी जी दिल का जिक्र करते हुए याद आता है कि मुटापा तो दिल के खत्रों को भी बढ हाँ यह भी जरूरी है तो वेट कम करने के लिए पूरा पैके चल रहा है अर्दहलासन एक-एक से भी कर सकते हो बेटा तुम यह मोबाइल जेब से निकालो यह खत्रा है यह मोबाइल समय सा पासमा बतरखा करो इसे रेडियेशन फैलता है मोबाइल से रेडियेशन बाकी पॉ मैं दोनों से करता हूं क्योंकि मेरे दोनों तुमारे एक के बराबर है ना ऐसे एक पर से दोनों परो से यह तो मैं दोनों से कर रहा हूं तब अर्विंद का मुकावला कर पाऊंगा ना यह लंबे-वंबे श्रस तो यह हाट के लिए कोलखवाईस अन्टिक्लोक-वाइच तो एक-एक से ही करना हाट वाले तो फिर ये तो देखो वीट का पैकिज पूरा हो गया अब बात सुरूती हाट की तो हाट के लिए क्या करें तो ये तो एक-एक-जार बार से पहले रुकना ही नहीं अर्विंद ऐसी कर दोनों पैरों से ऐसे लगा रहा है ऐसी और हाट के लिए एक तो है देखो ये मरकट आसन और उल्टे लेट करके जो भुजंगा आसन कर रहे था ने भुजंगा आसन और मकर आसन पड़े अच्छो हाट के अध्या को लिए तो जो कर सके ऐसे देखो ये ये और ये ऐसे हैं फिर हाट के लिए ये पवन मुक्तासन भी बढ़ा अच्छा है हाट अर्जुन की चाल डालचीरी पीये ने तो बना बनाया अर्जुनारिष्ट पीले ने तो अर्जुन की घनवटी भी अभी हमने तयार कर अध्यामरीत लेले रदयामरीत अध्यामरीत और खाली पेट कार्डियोगरीट और लोकी का जूस लोकी का सूप और बोएल्ड वेजीटेबल और फूट्स जो आज मोटापा के लिए डाइट बता रहे हैं ना जी वही डाइट हाट के लिए होगी अब अर्विंद की तो प अब यह थोड़ा जुक पाएगा क्योंकि कम बखत पेच बीच में अड़ जाएगा अब यह सारी बाद हैं हटाने पेटा तेरे को देख मेरी तरफ तो मेरे जितना नहीं जुक पा रहा ना देख क्योंकि सारा माल मसाला इधर अटका पड़ा है तो अच्छा मी जी यह हाट हाट के लिए अच्छा है मोटा पहएमें मेदोहरवटी के साथ जोत्सना जी यह वेट गो के साथ गोधनार कले और हाट में हिद्यामरित ये अरजुन की चाल के काड़े के साथ उसको भी मिला ले और या अरजुन गनवटी हिद्यामरित के साथ ले लिया हाट के ब्लोकेज हाट के जो पल्पिटेशन उची निची रोती रहती है और जिनका इजेक्शन फेक्शन का मैं इफ बोलते हैं इजेक्शन फेक्शन वो जिनका 25 है उनका 100 तक पहुंच जाएगा एए सुरी 50-60 तक इजेक्शन फेक्शन फेक्शन 50-60 तक पहुंच जाएगा बहुत जबरदस नहीं काडियो ग्रिट हिरदय अमरी ये गोधन अर्क सुबसमा खाली पे और कॉलेस्ट्रोल नहीं बढ़ेगा कॉलेस्ट्रोल भी निकल जाएगा अब जा तू सौमे जी अच्छा जो मोटे लोग ह हैं इम्मिनिटी की इस रिस्क काफी जादा होती है क्यूंकि उनकी इम्मिनिटी के कम होने के खतर हमीशा रहता है तो इम्मिनिटी को बढ़ाने के लिए न देखो तो कमजोर देखने में जो दुबले पतले लगते हैं बहुत अच्छी मिनिटी रहती है हमारे सबसे पतली है एक बेटी देवस्रुती उसकी इतनी हाई है बीच में थोड़ी कमजोर हो गई थी तो हमने फिर उसको इम्मिनोग्रिट दे दिया यह बड़ी जबरदस है गिलोई अच्छी के लिए इम्मिनोग्रिट गोल्ड गिलोई घनवटी गिलोई घनवटी एडवांस ले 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 और जिनका विटामिन डी बी टोईल कैलिसन ऐरन ओमेगा अधी कम है तो उसके लिए देखोई पूरा निटिया शुटिकल का यह पूरा रेंज हमने ला दिया पहले ए उप्चार और उपकार की भावना से यह अब जब किसी भी नूटिशन की विटामीन की कमी हो जाती है, विटामीनसी जींका अधी की विटामीन डी बी ट्वैल कैल सिम आइरेंडिन ओमेगा अधी कीuses कीपरोटीन नास्ता अंकुरीत और फलादी साधा खाना नेचुरल और नेचुरल घी नेचुरल मसाले यह जो इधर उदर के तड़क भड़क वाले यह ठीक नहीं और प्रणायम करें ऐसे कोई पतले की दवा खाने की जरूतनी को इनके निटिला की का जो है यह स्वामी जी ये तो इम्यूनिटी स्ट्रॉंग करने की बात हुई अब सर्दियों में गुटनों में भी दर्द की परिशानी बहुत बढ़ गई है और उस पर वजन ज्यादा हो तो उठना बैठना भी मुश्किल हो जाता है ऐसे में ओवरवेट जो लोग हैं वो क्या उपाए करें कि जॉइंस खासकर की घुटने जो दर्द की समस्या है वो दूर हो जाए उन्हें ये परिशानी न सताए तो योग यज्जे से इमिनिटी बढ़ती है और घुटनों के लिए देखो बता देता हूं एक तो एलिवेरा गिलोए उसका रस्पी है हो सके तो पारिजात हार श्रिंगार जिसको कहते हैं निर्गुंडी या सहजना भी मिला दे पांच चीजे मिल जाएं तो ये तो पंच जात हर श्रिंगार में जो मिल जाए दो तीन चीजों का रस्पील है पेडानियल गोल्ड खाली पेट और्थोग्रिट खाने के बाद तो जो हड्डियां रिपेर हो जोते हैं जिसको ऑस्टो परसिस बोलते हैं हड्डियां मास्पीसियां और घुटने की वो जो है काटिले तरह से यह सोड़ी तो बिंशे तक भी पोंचाए धीर धीर दिरी और मेरी तरह से जो पहले ही से एसे करते रहेंगे जो सना जी के तरह लिए भाई की Тरहां में कभी जिंदगी में काटिलेज घिचेंगे निए घुतन हुटनू में कभी दर्द होगा इनिफिर एक उपाय औ अब ऐसे से करने से, अलॉवेरा और गेलोई के रस के साथ, पीडानिल गोल्ड लेले, हमने पूरा, रियल वर्ल एविडेंस भी है, और सेंटिफिक एविडेंस भीडेंस भी है, गुटने के घिशेवे काटिलेज वापस आ जाते हैं, इसके अलावा फिर एक यह भी अभ्यास है, इसके अलावा यह भ्यास है, चलो भेनो ऐसे ऐसे करो, मुस्कराते भी सब बहने बड़ी प्यारी लग रही है, और उसमें भी टोपा ओड के, स्वेटर पहन के, कोट पहन के, और सर्दी से बचने का उपाय जरूरी है भेनो, हाँ, ऐसे, तो देखो, ऐसे, और फिर ऐसे, देखो यह, उल्टे लेटो, यह भी घुटें के लिए बड़ा अच्छा है, फिर इसमें पीडा निल तेल, पीडा निल ओइंटमेंट, पीडा निल स्प्री, यह बड़ा चपर दसलाब करता हूँ, पीडा निल ओइंटमेंट लगा क के, फिर उसके उपर गरम कपड़ा बांद के रात को सो जाओ, आधा धर्द सुबह तक गाय मिलता है, यह इतनी अच्छे-च्छे उपाए हैं, अब कुछ लोग तो ऐसे सुनते रहते हैं, एक कान से सोना, दूसरे से निकाल दिया, कुछ लोग अपने नोट डाउन कर लेते डारिया बना रहे हैं, हेल डारी, इंडिया टीवी की लगबग तीन सालों में मोटी मोटी डारिया तैयार हो गए हैं लोगों की, खुद भी उसको आजमाते हैं, और दूसरों को भी बताते हैं, उनको हम धन्यवाद देते हैं, क्योंकि वो स्वस्थ भारत बनाने में हमारा सहयोग कर रहे हैं, और इंडिया टीवी तो अब एक अंदोलन बन गया है, स्वास्थे का, रोग मुक्त भारत का, नशा मुक्त भारत का, और योग मुक्त हो करके, योग युक्त हो करके, देवत और शित्तों से उक्तों के, हमारे डियने में तो योग है, तो हम लोग योग पुरा शरीर ही मजबूत हो जाता है अगला कोई और विशा चुटा हो तो ले लो बहन जी आप बाकी तो प्राणायम तो करना ही है सूपर इम्मिनिटी बढ़ आती है सामाने नहीं स्वामी जी चुक्कि हैं मोटापे की बास कर रहे हैं स्वामी जी एक धारणा हैं लोगों की कहते हैं कि मोटापा जीन से आते हैं अगर पेरंस ओवरवेट हैं तो फिर कहा जाते हैं कि बच्चे भी उनके मोटे ही पैदा होंगे तो क्या योग से हम इस चेन को भी तोड़ सकते हैं और जो धारणा है क्या वो सच है देखो कपाल भाति अनुलोम बिलोम करते रहें मोटापा के लिए बहुत अच्चा भस्रीका करने से पांस से दस अजार किलो कैलोरी एक मिनट में उससे बर्न होती है एक्सपेंडीचर होता है पांस से दस अजार किलो कैलोरी बताओ एक दूसरा एक कपाल भाती और तीसरा अनुलोम बिलोम कितना अच्छा लगता है करके यह के इंचा लगता है और जब पुरा योग में खो जाते हैं तो जीवन ही पुरा दिव्य बन जाता है जीवन का निर्मान और निर्वान जीवन मुक्ति की प्राक्ति हो जाती है मोटापे से मुक्ति तो होती है तो देखो जैनेटिक स्ट्रेक्चर जैनेटिक स्ट्रेक्चर हमारा किसी का भी रोगवाला नहीं है ये बीच में गड़बड़ी हुई है तो जो हमारा जो बेसिक स्ट्रेक्चर है इंडियन्स का उसमें मोटापा नहीं है the basic structure of human being not only in India everywhere ये मनुश्य ने जंग पूर्ड खा करके फास पूर्ड खा करके less physical activity, over eating, unhealthy eating, फिर खाना, पीना, जीवन शली को गड़बड़ा करके the basic structure of human being is completely healthy तो मनुश्य ने जो गड़बड घोटा रहा कि उसको ठीक कर लो तो basic structure हमारा healthy है मैं बात कर रहा हूँ 100-200-500-1000 सालों की क्योंकि ये तो मनुश्य का जो structure है कोई एक दिन में थोड़ी बना है तो जो हमारा DNA है उसमें कोई रोग नहीं है तो इसलिए जो माता-पिता मोटे हैं उनके बच्चू को हमने पतला किया मेरे यहाँ पर सन्यासी भी हैं छोटे बच्चे भी हैं बड़े बच्चे भी हैं मैं तो पुरा धेश गुमा हूँ पुरू इंदुस्तान में 25 लाग किलमेटर से जादा मैंने यात्रा किया है और करोडू मोटे लोगों को मैंने पतला किया है धरती माता मेरी से बड़ी खुश है भारत माता का धरती माता का मैंने वजन कम किया है माता भूमी पुत्रहम पृथिवे रोज धरती माता को मैं प्रणाम करता हूँ कहता हूँ माता तेरा भार कम करूंगा तेरा बोज कम करूंगा इस सच में ये बड़े जवर्दस तीजे तो जैनेटिक लिए किसी को मुटा पाहूं जैनेटिक भी पी जैनेटिक शुगर जैनेटिक थर्या डस्मा अर्थराइटी से साव मैंने ठीक किया है लाइफटाल डिजीज, क्रोनिक डिजीज, इनकेरेबल डिजीज, जेनेटिक डिजीज योग से अच्छे होती हैं और इसके हजारों लाखों करोड़ों प्रमाद हमारे पास में एविडेंसे है बैलेंस रखता हुए तो ऐसे में किस तरह से एक बैलेंस रखते हुए शरीर को हेल्दी किया जाए और ऐसा नहीं कि आप बलकुल स्कीनी बन गया अंडर्वेटी हो गया मतलब हेल्दी तरीके से वेट लॉस किया जाए हाँ, harmless weight loss, scientific terminology में बोले तो तो जो आप योगा भ्यास करते हैं ना, ताब मुझे देखो, मैं लगबग 30 सालों से ऐसा का ऐसा ही हूँ मू रख लोग भेद नहीं जाने दिन दिन मैली कीनी और दास कबीर ने तो ऐसी ओडी राम देव ने ऐसी ओडी जियो किति धर दीनी चदरिया राम नामर सभीनी ऐसे रखो अपने शरीर को तो क्या करो युक्ताहार विहारस से युक्तचेष्ट से करमसू युक्तसवपनाव बोधस्य यूगू भवति दुखहा तो आहार विचारवानी विवार सभाव में सैयम मर्यादा इसलिए भगवान राम को हम मर्यादा पुरशुक्तम स्री राम कहते और स्वामी जी जो कुरुमा को मात देना चाहते हैं वो स्वामी राम देव का नाम ले रहे हैं ये बात ठीक कही आपने और सोची ये स्वामे जी आपके वज़े से आपका नाम लेकि करणों लोक्स हेल्दी हो रहे हैं लेकिन साथ ही साथ लोगों के जहन में एक और सवाल भी आ रहा है जो खाने पीने के शौकी हैं अगर आपको देख रहे होंगे तो डर गए होंगे कि हम खाए पिये क्या यो खाने के अगर बात करते हैं तो सर्दियों में तो इतना कुछ मिलता है लेकिन हेल्दी क्या खा सकते हैं जिससे की मोटापा भी ना आए दिल भी स्वास आता रहे पुझ्या माता गुलाब देवी जी ने मेरे लिए गोंद के लड़ू गाजर पाक और तिल के लड़ू तीनों भीज़वा रखे हैं करोडू फैंस है वेरे तो ही निसंदे निसमें हैं के आपको फिलकुली खाना पेना नहीं है खाओ पियो छखो मत देखो भालो तको मत और खापी करके योग भी करो ना ऐसे नहें कि खापी करके पढ़गे मश्टनडों की तरह म है स्वाबी जी मुटापी की वज़े से कई लोगों के सांस भी जादा फूलने लगती है और कुरूना वैसे भी आपके लंक्स को बहुत जादा प्रभावित करता है तो मुटापा कम भी हो जाए और लंक्स भी स्ट्रॉंग हो जाए इसके लिए कुछ कौन से प्राणायम है आपने तो काफ़ी कुछ बता दी जाए लेकिन इसके लाबा कुछ है भी बता दे प्राणायम बहुत दूरिये पाच प्राणायाम रोजगर कम से कम पाच आसन इतना भी कर लेंगे न तो लोगों का उधार हो जाएगा बेड़ा पार हो जाएगा तेरा राम जी कड़ेंगे बेड़ा पार उधासी मन काहे को करे काहे को डरे मेरे भाई कलियों के वाल नाम आधारा सुमिर सुमिर नर उत्रही पारा नाम जपो और योग करो यज्य करो बस तरीका करो इससे वेट भी कम होगा कैंसर भी मिटेगा इससे सुगर भी ठीक होगा इमिनिटी भी बढ़ेगी और सुपर एनर्जी आजाएगी भीतर बहार प्राण को ब्रह्म का प्रमास्र ऐसा सुरक्षा कवस तयार हो जाएगा और योग यज्जे के साथ करो फिर तो यज्जे के साथ लेकिन जिनका बीपी आई है गर्दर में दर्द है कमर में दर्द है हरनिया है दूरा दूरे-दूरे कर लेना ऐसे मेरे कपाल भाती बड़ा जबरदस्त है यह सब बहने करो तुम्हें साथ साल के मर में तीस साल के लगना है न और कभी बूड़ी नहीं होना है न मेरी बाइलोजिकल एज जो है पचास से ज्यादा नहीं होने वाली अभी तो मैं पचीस काई हूँ और सेम यह जोट्सना जी प्रिया पुचा जी मिनाक्षी जी अमिद भाई सेम टू यू तो यू तो यू तो यू नहीं होने देना नहीं होना भी नहीं है सौमी जी जुड़े रहना योग के साथ जो योग करेंगे वो बुढ़े ही नहीं होंगे बीमार तो होंगे ही नहीं और इस एक कपालभाती सो बीमारी उसे बचाता है लिवास्पली इंटेस्टाम पिंकर यूट्रस ओवरी प्रोस्टेट लॉंग हार्ट थारे पराद मुलादार से सस्रार तकस्टा चक्रा नवद अधिवानदेवान पूरा पूर अध्या देवालाई श्यवाला बन जाएगा अब प्रशन काल भी तो सुरू हो गया हो गया तो जो है स्क्रोड नीचे चला तो रहे हो आए स्वामी रामदेव से प्रशन पूछहू तर बिल्कु स्वामी जी पूझलो फिर प्रशन काल से स्वामी जी मेरा एक प्रश्ण है प्रश्ण जिये है कि हम चुकि आज मोटापे की बात करें तो जो लोवर बैली फैट है उसे कैसे कंट्रोल किया जाना चाहिए उसके लिए कोई अलग से योग आसन लोवर बैली कि ये ये य्यल्वर बेली ट्रिया कि लिए जी आप वैसे भी अब सरो प्रिया हो गई हो सब्सक्राइब अधों सbecव अब सिए ठोड़े दिनों में आपको डेवे प्रिया भगवत प्रिया酒 भारक प्रिया इंडियाbek ब्रिया व्हो जाऊग blessings योग करते करते ऐसे यह कपालभाती यह लोबर बैली का वेट घटाने के लिए बहुत जरूरी है और फिर यह जो बताया था नहीं यह बहुत ही जबर्दस्त है सो दोस्तों बार रहें से बस्त्री का कपालभाती के साथ स्वामेजी तो योग प्रिया जी हो अब प्रिया जी का सवाल हमने ले लिया है स्वामेजी योग प्रिया कर देते अब दर्चुकों का सवाल लेते नहीं तो वह भी नाराज हो जाएंगे अन्वादा का सवाल है उनके बेटे की उम्र आठ साल है और निमोनिया हो गया है स्व प्रणायम करें एक भुजंग आसन करें तो अनुराधा जी के बेटे को धेरे धेरे प्रणायम करना खाली पेट्रस्वासारी गोल्ड आठ साली का बच्छा एक एक कैप्सुल ले सकता है सुबह शम और खाने के बाद करक्युमिन कोल और ब्रोन कोम तो मुँ में चूस भी सकते हैं ने तो बच्छे को ऐसी दोनों पाउडर करके और गर्म पानी के साथ पिला दो निमोनिया तीन से साथ दिन में पूरी तरह से क्यों यह इतनी बड़ी जवरता सीजे और दिन बर स्वासारी प्रवाही को गर्म पानी में डाल डालके थोड़ा थोड़ा पिलाते रहें थोड़ा बच्छे के छाती में पतंजरी बाम लगा दें और दिवेधारा ऐसी रुम सूंग लेते इसी से ही में यह पूरा फेपना खुल जाता है सिमिंदर्वाजा खोल ज vendor जाता उन्राद अब स्वामी जी तका सवाल है इं फीर Посलिब लिए प्रिश पूच रहे हैं विकास का कहना है कि इनकी पत्री कि stood लिगमेंट टीयो इंजरी हो गई है तो क्या उपाए करें कि यह समस्या से चुटकारा मिले तो विकास की पतनी के लिए तो बहुत जरूरी है देखो पतनी को प्रसन्न दखना बहुत जरूरी है तो, एंकल जॉइन्ट हो, या किसी भी जगए, लिगमेंट टियर हो गया हो, तो दूद में, देखो, एक तो यह अभ्यास करें ऐसे, दूद में हलदी, सिलाजी, और लाकशादी गुगल ले ले, और यहां, किसी को टकने में, किसी को हाथ में, किसी को यहां पर, यह जो हमारे लेकमेंट से गडबढ हो जाता है घुतने में घुतने को बहसरिंगी करवाने के लिए यहां आ जाए वैसे हम साथ दिनों के लिए भर्ती करते हैं पते हैं पसषेए फेल से पत्ति कर दो 90 दिन ते rhymes मात्रा बस्ती देते एकदम से वेट कम हो जाता है तो लेगामेंट कहीं के भी गडबन हो दूद में हल्दी सिलाजीत लाक्षादी गुगल और एको प्रेशर और श्रिंगे चिकित्सा इसके लिए रामबान है अगला प्रशना प्लेली जी तो विकास के प्रसंद नहों जाए है इसका क्या उपाए करें हूं तो लंबे समस्य जिनको कभज है न कभज के लिए मैंने बहुत कम बोला है थोड़ा वैसे तो योग करने उसे कभज ऐसे दूर हो जाती है शुद्धी चौन यह आदर ने भरत जीनिक ऐसा फार्मॉलेशन तयार किया उनको भी थोड़ा ठीड़ा था तो एक्सॉपरमेंट करते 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 20-25स सालों में एक सुपर फ् hometown टयार किया और ये पिंडली दबाएं, कबजी मिटाएं, मिट्टी पट्टी से, और गिला तोलिया ऐसे पेट के उपर अखनी से, ऐसे पूरा ना ऐसे, ऐसे रख दती, इससे भी कबजी मिट जाता है, बताओ, छोटी छोटी बाते हैं, महातमा गांधी जी तो मिट्टी खाया करते थे, अब मैं खाने के लिए तो नहीं बोलूगा, किसी को लेकिन मिट्टी लगाने के लिए मने बोल दिया, उसी से काम चल जाएगा, कब जी मिट जाएगी, पपीता, और सेव बहुत अच्छा रहता है, खाने के पहले खाएं, ओडर बदले, सिक्वेंस, क्रम, तो पहले अनार तो पपीता खाएं, तरह सेव खाएं, बादे पकावा खाएं, कब जी होगी ही नहीं। पुरी ब्लट प्रोफाइल, ओट्वर लिवर किडनी, सब का भठा वठा देता है, तो गोधन अर्ग पी होना है, यह गोधन अर्ग, परम ओशद है कोलिस्टोल के लिए, लैसुन खालो, घर की दवाईए, प्याज खालो, एक एक प्याज खालो, नीद भी अच्छी आएग उससे भूख वे अच्छी लगती है, वैसे हमने लिपिडोम, लोकी, घनवटी, अर्जुन की चाल, दालचीनी का काढ़ा भी बताया वा, अर्जुन वारिष्ट पीने से, रध्यामरित लेने से, अर्जुन घनवटी लेने से, करम पानी पीने से कोलिस्टोल अच्छा रहत हूं, कोलिस्टोल डेड़ सोल से लेकर के, धाई सो, तीन सो तक भी रहता तो किसी को डरने की जरूरात नहीं है, डरा रखा है, क्या अगला सवाल भी हम शामिल कर लेते, रिशब का सवाल है, उमर उनकी 32 साल है, और वो बता रहें कि बच्पन से उन्हें अस्तमा की बीबार तो क्या उपाय करना चाहिए उन्हें? कि भागेगा ऐसे, तो मिलेगा ही नहीं कहीं, इतना जबरतस्त है, खाली पेट स्वासारी, बटी खाने के बाद ब्रोन कोग, सो दोसो रुपे की दवा, और फेफड़ा एसे फोला दी हो जाए कि अस्तु स्वामिरामतियो का लेखो, मैंने अमीद भाई के तरह जिम नहीं क स्वांग और कहां चाहिना बोडर पहुंचाते हैं. और स्वामिज उनके लिए क्या हुपा हैं? एसे, फिर उज्जाई करें, और अनू तेल से नस्य कर ले, ने तो पतंजली कच्छी गाने का सरसू तेल ले आएं, उसको नाक में भी डाल लें और उसे को खा भी लें. अब बताओ, कहां रहेगा? त्रिकुटाओ और बहेडा सैथ के साथ खा लें. स्वामिज जी, ये तो प्रशनों के उत्तर हुए, आपसे बात करते करते, और समाधान जानते जानते वक्त का पता ही नहीं चलता है. और अब हम देखें कारिक्रम के अंतिम पड़ाव की तरफ बढ़ चुके हैं. वजन कैसे कम करना है? मोटापे को कैसे घटाना है? योगा अभ्यास का सेशन तो आपने पूरा कराया? जी, अब खाने पीने के नुसके भी बता दीजिए, जो सर्दी में स्वाद तो दें, उसके साथ-साथ मोटापे के खत्रे को दूर रखें और कोरोना से भी बचाएं. जब तक आप इसकी तैयारी करते हैं, ऐसे ही अपने हाथों से चल कर मंच तक देखिया पहुँच गए, तब तक हम अपने दर्शकों को बता देते हैं कि कल के कारिक्रम में क्या खास रहने वाला है? डैमेज हुए हार्ट, किट्नी, लंग्स, जान की दुश्मन बनी, नशे की आदद, ड्रग्स के इस्तिमाल से कितना बड़ा, पांच तरहा के कैंसर और कोरोना का खत्रा डर. योग की शक्ती करेगी, वाइरिस की चुट्टी, आयूर्वेद एक दवा दिलाएगी, नशे से मुक्ती, देखे सुभा, 7 बच कर 56 मिनिट पर, इंडिया टीवी पर, स्वामी राम देट के साथ, स्वामी चुट्यूदूदू, तो देखो, ये तो हमने आजकल बाजार में मिलता है, इसमें सब चीजें डाल दी, जो है, स्वामी में सबसे नीचे वैसे डालना चीए था, ये इसको, क्या बोलते हैं, मश्रूम को, मश्रूम को सबसे नीचे डालना चीए था, उपर डाल दिया तो भी उपर उपर आते आते अच्छी भाफ मिल रही है इसको, तो मश काली में थोड़ा सेंध नामकख खाएं वह बहुत अच्छा होता है तो ये तो आज मैं खाउँगा ये भी खाउँगा ये खाउँगा सुबह और ये खाउँगा दोपहर को और फिर ये खाउँगा तो आज मेरा साम तक की मेरी डाइट पुरी तैयार हो गई है और फिर जो है अभी गर्म गर्मा गर्म चाय प्योंगा तो यह चाय किसकी तो देखो यह अधरक है अधरके छोटे-छोटे टुकडे कर लिए और उसमें मैंने थोड़ा सा यह अजवाइन डाल दी अब इस अधरक की और अजवाइन की और गर्मे और इस आप जो इसको पीएगा सुबसे शाम तक ऐसे गर्मा गर्म रहेगा किसी किसी के तो इधर ही नजर है अब इधर आए छोड़ी पतली वाली इसको पकड़ अब इसमें थोड़ा सा हनी और मिला दो और वह भी पतंदली हनी मिलाओ बाक तो चलो आज का उपचार हमने बता दिया अब समाचार आगया आप सनाओ कल मिलेंगे साथ बजर के शपने मिट पे बहुत-बहुत धन्यवाद ऐसे ही मूटा पाप मुक्त मधूमे मुक्त रोग मुक्त हिंदुस्तान बंता रहेगा प्रणाम प्रणाम स्पामी जी बहुत स दोड़ पाइ